तो कैसे हो भाई लोग सब कुछ बढ़िया चल रहा है ना मेरे पास है इन्फिनिक्स का तरफ से ब्रैंडी स्मार्टफून इन्फिनिक्स नोट 12 टार्बो और इस स्मार्टफून को मैं काफी दिन से तुड़ा हेवी में यूज़ कर रहा हूँ ४र इस इन्फिनिक्स नोटुर टार्बो और संजोर हो आपके लिए समार्टफून को कर लिए शान्रफ करन में होड सब्सक्काइब और नौटिफिकेशन ग्र्म को ज़ुरू all में क्लिक करता रा कोई भी स्मार्ट फॉन पर्फेक्ट नहीं होता है हर स्मार्ट पुनके अंदर कुछ ने कुछ कमय मिलता है तो इनफिनिक्स ौट 와서 1 टार्व के अंदर कुछ कमया मिल जाएगा तो शुरू बात करते है स्मार्टफोन की build quality and designs है यह जो स्मार्टफोन आता है polycarbonate frame के साथ polycarbonate back रहने वाला है और यह पर flat design देखने को मिल जाएगा स्मार्टफोन की पीछे की तरफ रहने वाला है triple camera setup और camera का जो बाम है वो नाग के बराबर रहने वाला है लेकिन camera panel के आसपास में glass मिलता है जहाँ पर fingerprint का निसान जो है बहुत ज़्यादा आता है और पीछे की तरफ जो polycarbonate यूच के आए वह एरा गरा polycarbonate नहीं है बहुत हाड होने वाला है लेकिन यहाँ पर fingerprint का निसान आता है और यह जो स्मार्टफोन है पीछे से देखने में काफी खुबसरत लगता है यह जो स्मार्टफोन आता है साइड मांट fingerpin sensor के साथ fingerpin का जो position रहने वाला है वह बहुत ही अच्छा रहने वाला है लेकिन जब स्मार्टफोन को आप on या off करोगे तब बहुत ज्यादा दिक्काद आने वाला है क्योंकि इसका power button को frame के साथ attach कर दिया है अगर थोड़ी सी बाहर रहता तो on off करने में इतना ज़्यादा दिक्काद नहीं आता इसका finger pin sensor है वह बहुत ही फास्ट रहने वाला है मैं tap कर रहा हूँ तुरंद open हो रहा है और इसका face unlock भी फास्ट रहने वाला है यहां पर आप देख सकतो मैं tap कर रहा हूँ तुरंद open हो रहा है यह जो smartphone आता है वाटर ड्रॉप नॉट्स के साथ आप सभी लोगों को पता है इ नीचे जो चैने आपको average देखने को मिल जाएगा ऐसी भी smartphone जो हलका होने वाला है अब लॉंग टाइम के लिए यूज कर सकते हो कुछ भी problem नहीं आने वाला है इसके बाद मैं बात करना चाहूंगा smartphone की display के बारे में smartphone की display में अब फोर के वीडियो को देख पाओगी कि ने चली मैं आपको detail में बताता हूं बात किया जाए डिस्प्ले का size के बारे में यह जो smartphone आता है 6.7 इंच FHD plus AMOLED display के साथ और यहां पर रहने वाला है normal सा 60Hz का refresh rate 60Hz को बहुत ही अच्छी तरीके से optimize किया है और यहां पर जो brightness मिलता है वो बहुत ही अच्छा रहने वाला है जब मैंने outdoor में यूज किया मुझे problem नहीं मिला है डाइडर सानलाइड में यूज किया मुझे problem नहीं मिला है brightness लेकार एक यूजर को day to live यूज में कुछ भी problem नहीं आने वाला है यह जो smartphone आता है वाइड वाइन स्मार्टफोन आता है water drop notch के साथ तो यहां पर फूल वीव डिस्प्ले का मजा नहीं ले साकते हो डिस्प्ले प्रोटेक्शन के लिए यहां पर यूज किया है आप मैं बात करना चाहूंगा स्मार्टफोन की performance के बारे में स्मार्टफोन में BGM गेम कैसे चलता है नॉर्माल यूजर के लिए स्मार्टफोन कैसा होने वाला है कि स्मार्टफोन गेम खेलने के टाइम हीड वेकर होता है कि ने चली मैं आपको डीटेल में बताता हूँ यह जो स्मार्टफोन आता है मीडियाटिक की तरफ से G96 चिपसेट के साथ जो की गॉक्टा को चिपसेट है इसका जो clock speed अनकरता है 2.05 GHz में और यह जो चिपसेट बनावा है 12 नानोमेटर पर स्मार्टफोन में जो आन्तुत स्कूर आया है 3.12,000 प्लास स्मार्टफोन में आप वीजी में गेम को 40 पिस पर खिल सकते हो लेकिन आपद जो जाइरो मिलता है वो बहुत ही बेकार की मिलता है यह जो स्मार्टफोन है गेम खिलने के टाइम अभारिट नहीं होता है नॉर्म स्मूदली ओपिन हो रहा है जब स्कॉल किया था स्मूद पाफुमेंस मुझे मिला है हाँ भाई लोग मुझे पता है आपको वीडियो अच्छा लग रहा है फिर वे अपने अभी तक लाइक नहीं किया अगर लाइक नहीं किया तो जल्दी से लाइक कर दीजे चैनल को क्लि इसके बाद मैं बात करना चाहूंगा स्मार्टफून की हाइलेड़ेट फीचास से एक फीचास के बारे में जो एक इसका कैमेरा स्मार्टफून की कैमेरे से क्या फोर के वीडियो को रेकॉर्ड कर पाओगी कि नहीं स्मार्टफून में स्टेविलेशन कैसी मिलता है कालर व वीडियो में जो stabilization, autofocus उसे के साथ यहां पर जो detailing मिलता है वो ठीक ठक रहने वाला है price point के हिसाब से यहां पर stabilization में कहने वालो इतना अच्छा नहीं मिलता है लेकिन जो autofocus मिलता है वो बहुत ही first रहने वाला है कुछ picture sample में आप लोग के साथ share करो अब देखकर अंचत लगा सकते हैं इसका 50 megapixel का कमाल कैसा है यहां पर आप देख सकते हो जो quality आ रहा है वो बहुत ही अच्छा है ऐसे विडियो में या फोटो में थोड़ा सा ज्यादा है इसके वज़े से जो picture कर जो quality आता है वो बहुत ही डीटेलिंग भी बहुत ही अच्छा मिलता है आटो फोकस के माल में ठीक ठाक रहने वाला है यह जो स्मार्टफोन आता है 16 megapixel सेलफी कैमेरा के साथ इसका जो सेलफी कैमेरा मुझे इतना खास नहीं लगा है यहां पर थोड़ा सा white color का tone देखा ही दे रहे आगर यहां पर थो 5GB RAM को बढ़ा सकते हूं कि आपका जो टूटल RAM हो जाएगा 13GB RAM और यहां पर नाम का 8GB RAM नहीं मिलता है यहां पर जो पाफंस मिलता है ओ भी बहुत अच्छा रहने वाला है RAM बेर्जमेंट को टेस्ट करने के लिए मैंने बहुत सारा एप को क्लोज किया था और चहांपार मै 4G स्मार्टफोन ने Atlas स्मार्टफोन के अंदर 4G Plus का support देना चाहिता ऐसी भी जो स्मार्टफोन आता है सिंगल माइक के साथ अगर यहां पर डूइल माइक रहता तो और भी अच्छा होता है यहां पर noise problem आपको मिल जाएगा और यहां पर इंफिनिक्स का डायलर मिल जाएग यह वीडियो खतब होने के बाद अब देख सकते हो ऐसी वे स्मार्टफोन में जो भ्राइवसन मोटर मिलता है उसको बहुत अच्छी तरीकर से इंफिनिक्स ने आप्टिमेच कहे ब्राइवसन लेकर कुछ भी रिक्कत नहीं आने वाला है सारा लेविल जो मिलता है वो उई फुल चाज होने के लिए टइम लेता है वान आवर टेंड मिनिट के आसपास में और चार्जिंग के टाइम वे जो स्मार्टफोन ओभारण होता है नौर्माल हीड़ होता है 40 डिगरी के आसपास में इस पास में मैं दिन में एक बार चर्ज करता हूं और सारे दिन अराम से जाता है बैटरी वेकप स्मार्टफून के अंतर बहुत ही अच्छा समिल जाएगा अगर आप नॉर्माली उच करोगे आपके केस में बैटरी वेकप जो है और भी अच्छा मिलने वाला है इंफिनिक्स प्राइमेर स्पीकर मिलता है उसका क्वालीडी जबर्दस्त रहने वाला है वह लेकिन इसका उपर की तरफ जो स्पीकर मिलता है वह इतना ज्यादा लाउट नहीं है तो थोड़ी से दिख्कात आने वाला एक लावट यूजमें तो इसके बार आते सिधा कॉनकूलूसान पार के तरब Infinix Note 12 Turbo एक जो स्मार्टफोन है काईसा होने वाला है क्या स्मार्टफोन को पर्चिस करना चाहिए कि नहीं जो स्मार्टफोन आता है 8GB 1208 वाला फ्रेंड के साथ 15,000 रूपिस में और 15,000 रूपिस प्राइस वांड के हिसाब से रिखा जाए जो स्मार्टफोन है एक पा इंफिनिक्स के लवार्स हो तो आपके लिए एक अलग सी बात रहने वाला है क्योंकि स्मार्टफोन के अंदर जो गेमिंग पाफ़न से वह इतना अच्छा नहीं मिलता है और जाइरो संसर भी इतना अच्छी तरीका से काम नहीं करता है अगर आप जाइरो प्लेयर हो अगर नहीं लगा है तो आगर आप इंफिनिक्स के लवार्स हो तो आप स्मार्टफोन में ब्जह में अच्छा चलता है क्या वह दोनों स्मार्टफोन के अंदर लागवक सेम देखने को मिल जाएगा को ऊडब स्टिङ library सेम रहने वाला है जैसे डिस्प्ले राम कम मिल रहा है rean अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो एक लाइक करना उसी के साथ चलने को कैल लीजे सब्सक्काइब और नोटिफिकेसन वेल को जुरू आल में क्लिक करना